Hello friends, welcome back to geo with shri and today we will discuss about coastal landform यानी कि तटीय भू आकृतियाँ। दोस्तों ये वीडियो फुल्ली एनिमेटेड है, पूरे एनिमेशन के साथ मैं आपको ये लैंडफॉर्म समझाऊंगी। तो अगर बैकग्राउंड साउंड कुछ आ रहा हो तो वीडियो स्किप मत कीजिए, क्योंकि एनिमेशन में ये बैकग्राउंड साउंड नहीं आ रहे हैं। ओके, इरोजनल लैंडफॉर्म में आज हम पढ़ेंगे sea cliff, wave cut platform, sea cave, sea arch और स्टैक। सी क्लिफ मैं आपको बता देती हूँ। सी क्लिफ कुछ नहीं, शोर लाइन के पास जो स्टीप स्लोप वाली जो रॉक्स होती हैं, खड़ी ढाल वाली जो चट्टान होती है, उसे ही कहते हैं हम सी क्लिफ। ये आपको एनिमेशन में आगे अच्छे से समझ आ जाएगा। तो हम एनिमेशन स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये है सी क्लिफ। इसमें सी वाटर का लगातार अटैक हो रहा है, है ना, जिसकी वजह से इस सी क्लिफ का अंडर कटिंग स्टार्ट होना, आ, मतलब अंडर कटिंग होना स्टार्ट हो जाएगा। अंडर कटिंग मतलब देखो निचला भाग क्या हो रहा है, इसमें कट हो रहा है because of high tide and low tide. Low tide में थोड़ा नीचे कटिंग होगा और हाई टाइड में थोड़ा ऊपर तक कट होगा। ओके, इसे बोलते हैं वेव कट नोच, है ना, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। अब ये जो आ, सी वेव है, ये सी क्लिफ के अगेंस्ट लगातार कंटिन्यूसली स्ट्राइक करेगी, है ना, मतलब जो समुद्र की लहरें हैं ये लगातार सी क्लिफ से टकराएंगी और इसे टकराकर इरोड करते जाएंगी। ठीक, अब देखो यहाँ पर इरोजन का प्रोसेस कंटिन्यूसली चल रहा है, जिसकी वजह से सी क्लिफ का निचला भाग ज़्यादा इरोड होता जाएगा, क्योंकि जो वेव है वो यहाँ तक आ रही है, है ना, और ऊपर वो ज़्यादा नहीं जा पा रही है। तो क्या हुआ, जो आ, जो इरोजन था वो इस जगह तक ही होगा। तो देखो यहाँ पर ज़्यादा इरोजन होने की वजह से क्या होता है, इसका निचला भाग ज़्यादा इरोड होता जाएगा और ऊपर का भाग जो है वो अनस्टेबल हो जाएगा, क्योंकि बेस तो इरोड हो गया ना। जैसे कि हम लोग दही लूट गोविंदा में देखते हैं ना कि नीचे खड़े लोग अगर हिल गए या हट गए तो ऊपर के लोग कितने ज़ोर से नीचे गिर जाते हैं। ठीक, तो सेम यहाँ भी ऐसा ही प्रोसेस होता है। अनस्टेबल होने की वजह से क्लिफ का ऊपरी भाग ब्रेक होने लगता है और धीरे धीरे टूटकर नीचे गिरने लगता है। ये जो सेडिमेंट्स नीचे टूटकर गिर रहे हैं, यही सेडिमेंट्स नीचे एक प्लेटफॉर्म बनाते हैं। इस प्लेटफॉर्म को कहा जाता है wave cut platform.
दोस्तों अब हम बात करते हैं सी केव, सी आर्च और स्टैक्स की। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, सी वेव जो है वो क्लिफ के नीचे जाकर इरोजन कर रही है। यहाँ हाइड्रोलिक एक्शन जैसे इरोजनल प्रोसेस हो सकते हैं, है ना, जो हम लोग पढ़े थे इरोजनल प्रोसेस में, जिसकी वजह से क्लिफ के निचले भाग में दरार पड़ा और धीरे धीरे ये दरार बड़ा होकर एक गुफा का रूप ले लिया। गुफा जिसे इंग्लिश में केव कहते हैं।
इस लैंडफॉर्म को ही तो कहा जाता है सी केव, ठीक है। अब आप आगे देख रहे हैं कि गुफा इतना बड़ा और लंबा हो गया कि क्लिफ को खोखला कर दिया एक टनल के जैसे। टनल, जब हम लोग ट्रेन से जाते हैं तो देखते हैं ना, टनल जो है ऊपरी, उसका ऊपरी छत होता है, आजू बाजू दीवार होती है, इसलिए वो हमें अंधेरा दिखता है ना जब टनल, टनल के नीचे से ट्रेन जाती है तब। टनल कैसा बनाया जाता है? चट्टानों को, पहाड़ों को तोड़कर क्या बनाया जाता है? टनल, जिससे हम पहाड़ के इस पार से उस पार होकर निकल जाते हैं। ऐसा ही तो सी क्लिफ है। इसी प्रकार से जो सी वेव है वो क्या बना दिया, एक उसने गुफा बनाया और गुफा इतना लंबा हो गया कि क्लिफ जो है उससे अपन क्या हो सकते हैं, आर पार हो सकते हैं। तो एक टनल के जैसा बन गया। ओके, जैसा कि आप एनिमेशन में देख रहे हैं। अब जैसे जैसे सी केव की हाइट बढ़ेगी वो ऊपर की छत को भी इरोड करता जाएगा। अब ऊपर की छत को जब वो इरोड करता जाएगा तो जिससे कि ऊपर का छत एकदम पतला सा हो जाएगा, है ना, एकदम थीन हो जाएगा, एक ब्रिज की तरह, है ना, एक ब्रिज की तरह हो जाएगा। इसे ही कहा जाता है सी आर्च। ठीक, अब धीरे धीरे ये छत भी अनस्टेबल होकर गिर जाएगी, तब इस बचे हुए भाग को कहा जाता है स्टैक।
तो दोस्तों कैसा लगा एनिमेशन, प्लीज़ कमेंट कीजिए। अच्छा लगे तो कमेंट कीजिए, ना लगे तो कीजिए, समझ आए तो कीजिए, ना आए तो कीजिए। मुझे पता चलना चाहिए कि मेरी मेहनत जो भी लगती है वीडियोस बनाने में, ये सारी वीडियोस बनाने में, इसका अच्छा एक्सप्रेशन है कि नहीं, या मुझे कुछ अच्छा करने की ज़रूरत है क्या, मुझे कुछ डेवलप करने की ज़रूरत है क्या, कुछ इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है क्या। ठीक है, तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। आप जितने भी लोग वीडियो देखें, आप जितने व्यूज़ दिखने चाहिए उतने मुझे कमेंट्स चाहिए। अब ये आप पर निर्भर करता है। मिलते हैं हम हमारे नेक्स्ट वीडियो में डिपोजिशनल लैंडफॉर्म के साथ। Thank you.